कंपनी फीटेड सीधा भाई साहब हब के ऊपर आपको टायर लगा के दिया जाता है और टायर के अंदर भी आपको चार इंच चाहिए, पाँच इंच चाहिए, सभी तरह के ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएँगे।
भाई साहब कंपनी
कंपनी ने इसके अंदर जो एचटीपी पंप रखा है वो तीन नहीं पूरे चार सिलेंडर के साथ में सबसे लेटेस्ट पंप रख दिया है। और साथ ही साथ यदि आपको वाटर फिलिंग वगैरह करनी है उसके लिए भी कंपनी यहाँ पर आप देख सकते हैं वाटर फिलिंग पंप देती है, जो कि भाई साहब पचास फीट तक के एरिया से पानी खींच के अपने टैंक में कवर करके बूम sprayer के साथ साथ में कंपनी यहाँ पर भाई साहब आपको हजार फीट की ग्यारह एम एम वाली सड़क देती है, वो भी भाई साहब स्प्रे गन के साथ में।
भर सकता है।
तो जहां कहीं आपका ट्रैक्टर नहीं जा रहा तो ट्रैक्टर को दूर दराज में ही खड़े करके भाई साहब आप इस सड़क के माध्यम से और गन के माध्यम से स्प्रे। किसान भाइयों आपके भी दस पंद्रह साल पुराने पड़े ट्रैक्टर में या उससे भी पुराने पड़े ट्रैक्टर में भाई साहब इस तरह का बूम sprayer लगवाना है तो आ जाइए विश्वकर्मा एग्रीकल्चर धार के अंदर और लगवा लीजिए ये शानदार।
तो कर सकते हैं। नमस्कार बूम sprayer.
किसान भाइयों आज का ये वीडियो एकदम डिफरेंट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हमारे किसान भाइयों की डिमांड के ऊपर आज हम आ चुके हैं दोस्तों विश्वकर्मा एग्रीकल्चर इक्विपमेंट, जो कि है भाई साहब धार में, और उनका शानदार बूम sprayer हम आपके लिए लेके आए हुए हैं, जिसकी भाई साहब स्पेशलिटी की यदि हम बात करें तो और भी जो दूसरी कंपनियों के बूम sprayer आते हैं उसके मुकाबले कंपनी ने इसमें और बेहतर काम करके हाई टेक टेक्नोलॉजी के साथ में एक बेस्ट बूम sprayer दिया हुआ है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले वीडियो को लाइक, फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कॉन्टैक्ट डिटेल भाई साहब आपको इस ट्रैक्टर के ऊपर भी मिल जाएगी और डिस्प्ले में तो चल ही रही होगी। सबसे पहले बात करें दोस्तों, हमारा जो बूम sprayer होता है उसके अंदर दो से तीन पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो कि भाई साहब महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। उन्हीं पॉइंट्सों के ऊपर भी हम जो है बात करने वाले हैं। इसके अंदर पंप कौन सा लगा हुआ है, कितने प्रेशर का जो है पंप लगा हुआ है, एक मिनट में कितने लीटर पानी जो है प्रेस करके देता है। साथ ही साथ इसका कवरेज एरिया की सबसे पहले यदि हम बात करें, ये जो है दोस्तों आप देख रहे हैं हाइड्रोलिक ऑपरेटेड बूम sprayer. इसके फ्रंट में जो बूम sprayer लगे हुए हैं इसमें तीस नोजल लगे हुए हैं और इसका जो कवरेज पॉइंट होने वाला है वो होता है भाई साहब आप यदि देखें तो पैंतालीस फीट। साथ ही साथ इस बूम sprayer के साथ में पैंतालीस फीट का कवरेज कैसे होता है, नोजल तो तीस लगे हुए हैं। यहाँ पर आप ऊपर की तरफ देख रहे हैं इसमें जो गन्स वगैरह लगी हुई हैं, आप देख रहे हैं गन्स वगैरह लगी हुई हैं, एक गन ये लगी हुई है और एक गन वो लगी हुई है। दोनों तरफ में जो है कंपनी गन लगा के देती है जो कि एक्स्ट्रा कवरेज करके चलती है एरिया को। साथ ही साथ यहाँ पर टायर्स वगैरह की यदि हम बात करें, टायर भाई साहब टायर के साथ साथ फिटिंग होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ट्रैक्टर तक का हब जो है टूट जाता है और कई बार तो ट्रैक्टर के टायर्स के ऊपर जो हब लगा है वो भी टूट जाता है। ऐसा क्यों होता है? यहाँ पर यदि मैं बात करूँ, सबसे पहले मैं आपको पिछले टायर से ही दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये जो हमारा टायर है दोस्तों चार इंची टायर है, इसमें आपको ऑप्शनल मिल जाएगा पाँच इंची भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने प्रॉपर हब लगा के जो है ट्रैक्टर के भाई साहब डिस्क के ऊपर इसको प्रॉपर फिट किया हुआ है। कई कंपनियां जो है दोस्तों इसमें स्पेयर्स लगा के जो है भाई साहब इसको कनेक्ट करती हैं, दो तीन स्पेयर लगा के, जिसके कारण ये टूटने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है, लेकिन वो चीज़ें इसमें एकदम जीरो हो गई हैं।
पहली बात तो ये रही कि बहुत अच्छा जो है यहाँ पर आपको हब के साथ में फीटेड टायर मिलेगा और टायर साइज इसमें आपको भाई साहब चार इंच पाँच इंच ऑप्शनल मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो आप नोजल देख रहे हैं इसके अंदर आपको एंटी ड्रिप्स नोजल्स भी मिल जाएंगे। यहाँ पर भाई साहब यदि मैं बात करूँ प्लास्टिक के भी मिल जाएंगे। फिलहाल में इसमें कंपनी ने ब्रास के नोजल लगाए हुए हैं। यदि आपको एंटी ड्रिप नोजल चाहिए तो वो भी कंपनी आपको ऑप्शनल प्रोवाइड करा के देती है। टोटल ये जो बूम sprayer है भाई साहब तीन कंट्रोल यूनिट के साथ में कंट्रोल होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है इसका पूरा हाइड्रोलिक ऑपरेटेड बनाया हुआ है। लेफ्ट वाला प्रेस करते हैं तो भाई साहब आपका लेफ्ट वाला जो है साइड की नोजल जो है अप एंड डाउन होने वाले हैं, मतलब कह सकते हैं अंदर की तरफ और बाहर की तरफ आने वाले हैं। ऊपर नीचे करना है, जैसे कि सेंटर में आप देख रहे हैं, आपको अपनी फसल के हिसाब से भाई साहब बूम sprayer को ऊपर नीचे करना है, उसके लिए सेंटर भी में कंपनी ने हाइड्रोलिक लगाया हुआ है। दोस्तों इनसे यदि हम फसलों की बात करें तो आपकी जो चना हो गया, धान, गेहूं, बसरी, मसूर, बटरी, ठीक है, कपास वगैरह की फसलें हो गई, या हम बात करें सोयाबीन वगैरह की, जो फसलें लेटी नहीं होती उन सभी फसलों में आप जो है इससे स्प्रे कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इसके यदि हम वाटर टैंक की कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर वाटर टैंक कैपेसिटी आपको बहुत बड़ी मिलने वाली है। 500 लीटर, 700 लीटर, साढ़े आठ सौ लीटर वाटर टैंक कैपेसिटी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और सबसे अच्छी बात मैं करूँ दोस्तों, इसके प्लेटफॉर्म में चढ़ना उतरना बड़ा ही आसान और आरामदायक है। साथ ही कंपनी ने जो बैठक वगैरह बनाई हुई है इस ट्रैक्टर में वो भी स्पेशली बहुत ही शानदार है। जैसे कि आप देख रहे हैं मैं बड़े आराम से बैठ सका हूँ इस ट्रैक्टर के ऊपर। और इसको चलाने के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं मिनिमम से मिनिमम यदि बात करूं दोस्तों 40 से 45 एचपी के ट्रैक्टर की आवश्यकता पड़ती है। यदि आप मैनुअल वाला लेते हैं तो उसमें आप 35 एचपी ट्रैक्टर के अंदर भी ये पूरा बूम sprayer सेटअप ले सकते हैं। कंपनी ने जो है इसके अंदर फ्रंट में आपको वाइपर दिया हुआ है, पानी वगैरह ना आए, जो हमारी दवाई वगैरह स्प्रे हो रही है वो भाई साहब ड्राइवर या किसान के ऊपर ना पड़े, उसके लिए कंपनी ने प्रॉपर यहाँ पर देख सकते हैं कांच लगा के दिया हुआ है। नाइट वगैरह में जब आप चल रहे हैं तो उसके लिए कंपनी ने दोनों तरफ लाइटिंग वगैरह आपको इसके ऊपर दी हुई है। फ्रंट भी में आपको हाइड्रोलिक के ऊपर लाइटिंग्स वगैरह देखने के लिए मिल रही हैं, जिससे दोस्तों आपको नाइट वगैरह के अंदर जो विजिबिलिटी है वो एकदम क्लियरली देखने के लिए मिलने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर यदि मैं बात करूँ, जैसे कि कई बार क्या होता है बहुत सारी कंपनियाँ वाटर टैंक तो दे देती हैं लेकिन सिटिंग पोजीशन का ध्यान नहीं रखती, तो यहाँ सिटिंग पोजीशन आपको अच्छी मिलेगी। सामने की तरफ की जो विजिबिलिटी है वो मैं देख पा रहा हूँ एकदम क्लियरली दी हुई है। साथ ही साथ यहाँ पर यदि भाई साहब आपको इसके प्रेशर की स्पीड को घटाना है, जो हमारा बूम स्प्रे हो रहा है उसके वाटर टैंक में प्रेशर की स्पीड को घटाना बढ़ाना है, तो उसके लिए कंपनी ने यहाँ पर आप देख सकते हैं लीवर्स वगैरह दिए हुए हैं, जिससे आप इससे प्रेशर को घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। इससे दोस्तों आप एक मिनट में डेढ़ सौ लीटर तक पानी जो है स्प्रे कर सकते हैं, इतनी स्पीड के साथ में ये आता है। इसके ऊपर चढ़ना उतरना बड़ा ही आसान है। ये देखिए मैं बड़ी आसानी के साथ में चढ़ गया और ये उतर गया भाई साहब, ठीक है। पीछे की तरफ यदि हम आते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने जो इसके अंदर भाई साहब ये हमारा दिया हुआ है सटक, 11 एम एम की सटक आपको इसके साथ में देखने के लिए मिलेगी। 300 मीटर का जो है ये बंडल लगा हुआ है सटक का, मतलब आप ऑलमोस्ट बोल सकते हैं 1000 स्क्वायर फीट, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर जो भाई साहब आपका पानी तो भर गया टैंक के अंदर, लेकिन जब स्प्रे होगा तो उसके अंदर कभी-कभी ऐसा होता है थोड़ा मोड़ा कचरा आ जाता है या कुछ भाई चीज़ ऐसी ना दिखने वाली भी चीज़ें आ जाती हैं, तो उसके लिए कंपनी ने यहाँ पर देख सकते हैं आपको भाई साहब वाटर फिल्टर लगा के दिया हुआ है। इस टैंक से जो बूम में या नोजल में पानी जाने वाला है वो बेस्ट क्वालिटी के फिल्ट्रेशन के साथ में जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने इसके अंदर जो एच टी पी पंप लगाया हुआ है भाई साहब, चार सिलेंडर वाला पंप लगाया हुआ है। कई बार आपने देखा होगा पहले से तीन सिलेंडर एच टी पी पंप आते थे, लेकिन यहाँ पर कंपनी ने चार cylinder H T P heavy duty company का पंप लगाया हुआ है हैवी क्वालिटी के साथ में। इस टैंक के अंदर यदि आपको वाटर वगैरह स्टोरेज करना है तो भाई साहब आप 50 फीट तक, मतलब यहाँ से आप मान लो कि 50 फीट से आपको पानी खींच के इसके टैंक में भरना है, उसके लिए भी कंपनी ने यहाँ पर आप देख सकते हैं पंप लगा के दिया हुआ है, जिससे आप 50 फीट तक की दूरी से पानी खींच के इसके वाटर टैंक में स्टोर करके रख सकते हैं। इसके ऊपर चढ़ने के लिए यहाँ पर आपको स्टेप बार्स वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं, जिससे आप बड़ी आसानी के साथ में इसके ऊपर चढ़ सकते हैं, उतर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको चढ़ के भी दिखा देता हूँ, ये देखिए दोस्तों। और प्लेटफॉर्म की यदि हम बात करें किसान भाइयों तो प्लेटफॉर्म के ऊपर भी काफ़ी अच्छा स्पेस कंपनी ने दिया हुआ है, जिसके कारण किसान भाइयों आप इसके प्लेटफॉर्म में चढ़ के भी भाई थोड़े मोड़े काम यदि आपको लग रहा है तो कर सकते हैं। पीछे की तरफ भी कंपनी ने लाइट्स वगैरह प्रॉपर दी हुई है, विजिबिलिटी तो भाई साहब क्लियर आपको देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर दोस्तों इस गन के लगे होने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये मिलता है कि 30 नोजल के होने के बाद भी इसमें जो आपका बूम sprayer कवरेज एरिया आता है वो लगभग लगभग आपको 45 से 50 फीट तक का बूम sprayer कवरेज एरिया देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर मैं जैसे कि आपको बता रहा था दोस्तों, इसके यदि आपको स्पीड को, प्रेशर को घटाना है, बढ़ाना है, वो चीज़ें आप कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों इस बूम sprayer की सबसे बड़ी स्पेशलिटी ये है कि भाई साहब आपके पास कोई पुराना 10-15 साल पुराना ट्रैक्टर खड़ा हुआ है, उसके ऊपर आप ये Boom sprayer जो है इंस्टॉल करा सकते हैं। इसके लिए नए ट्रैक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। आपके पास 35 एच पी ट्रैक्टर है, 45 एच पी है, 50 एच पी है, डेढ़ दो लाख रुपए या लाख रुपए के भी यदि आपके पास ट्रैक्टर कोई पड़े हैं, बस चालू कंडीशन में वो ट्रैक्टर होना चाहिए, उस ट्रैक्टर के ऊपर विश्वकर्मा एग्रीकल्चर आपको जो है भाई साहब ये बूम sprayer फिट करके देती है। आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, और अधिक जानकारी के लिए डिस्प्ले में चल रहे नंबर में संपर्क करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, फॉलो, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जवान जय किसान दोस्तों।